इस वीडियो में आपको हम दिखाने वाले हैं Bank of India में आप कैसे मोबाइल बैंकिंग को घर बैठे ही रजिस्ट्रेशन करेंगे और रजिस्ट्रेशन करने के बाद पहली बार आप कैसे लॉगिन करेंगे, पूरा प्रोसेस आपको इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपके पास एक ATM card होना चाहिए। अगर आपके पास ATM card नहीं है तो बिना ATM card के कैसे आप मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करेंगे और रजिस्ट्रेशन करेंगे, दोनों प्रोसेस आपको इस वीडियो में हम दिखाने वाले हैं। तो चलिए हम वीडियो को शुरू करते हैं और आपको हम बताते हैं। तो Bank of India mobile banking को रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको क्या काम करना होगा, सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना होगा। आपको प्ले स्टोर में जाने के बाद वहाँ पर आपको सर्च करना होगा BOI mobile banking app. जैसे आप BOI mobile banking app लिख के सर्च करेंगे, सर्च करने के बाद वो एप्लीकेशन यहाँ पर सामने आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर इसको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पर ओपन करने का ऑप्शन आ जाएगा, तो इसको आपको ओपन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला प्रोसेस खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर आपको क्या काम करना होगा, नेक्स्ट पर आपको क्लिक कर देना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे उसके बाद फिर दोबारा आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सेट का ऑप्शन आ जाएगा। आने के बाद फिर से आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका अलाउ करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा, तो यहाँ पर आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर फिर से आपको अलाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लेने के बाद यहाँ पर आपका यहाँ पर प्रोसेस का ऑप्शन पर फिर से आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद Bank of India में अकाउंट ओपन करते समय जो नंबर आप दिए थे वही सिम आपको सिलेक्ट करना होगा। सिलेक्ट करने के बाद आपको सेंड पर आपको क्लिक कर देना होगा। तो हम यहाँ पर सेंड पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर सेंडिंग SMS का ऑप्शन देख पा रहे हैं। यहाँ पर मोबाइल नंबर पर एक SMS भेजा गया, उस नंबर को वेरीफाई किया जा रहा है। जैसे वहाँ पर वेरीफाई किया जाएगा, वेरीफाई करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ जाएगा और यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर लिख के आ गया कंफर्म your mobile number. पर आपका मोबाइल नंबर शो करने लगेगा और आपसे पूछा जाएगा कि आपका मोबाइल नंबर सही है कि नहीं है। अगर सही है तो आप प्रोसीड पर आप क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पर प्रोसीड पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर आपको क्या काम करना है, यूजर ID। यहाँ पर यूजर ID एक बना लेना होगा आपको। जैसे कि यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर आपको हम दिखा देते हैं, इसी तरह का आपका यूजर आईडी एक बना लेना होगा। यूजर आईडी बनाने के बाद यहाँ पर चेक अवेलेबल पर आपको क्लिक करना होगा। अगर आपका वो यूजर आईडी वहाँ पर अगर अवेलेबल होगा तो यहाँ पर दिखाने लगेगा, अगर अवेलेबल नहीं होगा तो आपको दूसरा यूजर आईडी बनाना होगा। बनाने के बाद चेक अवेलेबल पर आपको क्लिक करना होगा। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद अगर अवेलेबल होगा तो यहाँ पर शो करने लगेगा। जो हम यूजर आईडी वहाँ पर डाले उस यूजर आईडी को पाया गया, मतलब वहाँ पर अवेलेबल है, इसलिए यहाँ पर पिन बनाने का ऑप्शन आ गया है। यहाँ पर आपको एक लॉगिन पिन बनाना होगा। मोबाइल बैंकिंग को लॉगिन करने के लिए आपके पास एक लॉगिन पिन होना चाहिए। यहाँ पर एक 6 डिजिट का लॉगिन पिन बना लेंगे। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पर देख पा रहे साइड पर यहाँ पर शो कर रहा है। सेम इसी तरह का आपको एक लॉगिन पिन आपको बना लेना है। बनाने के बाद आपको क्या काम करना होगा, यहाँ पर आपको टिक कर देना। टिक करने के बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना। उसके बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ जाएगा। थोड़ा सा यहाँ पर लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद सेलेक्ट करने के लिए कहा जा रहा है कि सिलेक्ट कस्टमर आईडी। आपका इसी नंबर से Bank of India में आप अकाउंट ओपन किए थे, तो यहाँ पर आपका उस बैंक का कस्टमर आईडी यहाँ पर शो करने लगेगा। अगर यहाँ पर आपका कस्टमर आईडी शो नहीं करता है तो आपका पासबुक में देखने के लिए मिल जाएगा कस्टमर आईडी कहाँ पर शो कर रहा है, वहाँ पर देख लेना होगा। देखने के बाद वही कस्टमर आईडी को यहाँ पर फिलअप कर देना। फिलअप करने के बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है।
जैसे आप सबमिट पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद उसके बाद आपका अकाउंट नंबर यहाँ पर डालने के लिए कहा जा रहा था, आप अपना अकाउंट नंबर यहाँ पर डाल देंगे। डालने के बाद आप ओके पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर कस्टमर आईडी और अकाउंट नंबर हम डाल दिए। डालने के बाद सबमिट पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन खुल के आ जाएगा। आने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं यहाँ पर दो ऑप्शन यहाँ पर शो कर रहा है। ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है कि यहाँ पर प्रोसीड न्यू और यहाँ पर नोट न्यू लिखा हुआ है, तो आपको कहाँ पर क्लिक करना है। पर प्रोसीड न्यू पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपको ATM card यहाँ पर देना होगा। अगर आपके पास ATM card नहीं है, आप बाद में ATM card को उसमें ऐड करना चाहते हैं तो इस कंडीशन में आपको नोट न्यू पर आपको क्लिक करना होगा। अगर आप नोट न्यू पर क्लिक करके मोबाइल बैंकिंग को लॉगिन कर लेते हैं, आप वहाँ पर सिर्फ बैलेंस चेक कर सकते हैं और स्टेटमेंट आप देख सकते हैं। आप जितने दिन का स्टेटमेंट देखना चाहते हैं देख सकते हैं। और बाद में जब ATM card आ जाएगा उसके बाद आपको कहाँ पर क्लिक करके ATM card को वेरीफाई कराना होगा वो भी आपको हम बताएंगे। तो यहाँ पर मेरे पास ATM card है, तो यहाँ पर प्रोसीड न्यू पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर अगला ऑप्शन दिखने लगेगा और यहाँ पर देख पा रहे हैं डेबिट कार्ड। तो यहाँ पर आपको डेबिट कार्ड का जो नंबर है वो डेबिट कार्ड नंबर यहाँ पर डालना होगा। डालने के बाद आपका एक्सपायर मंथ है, यहाँ पर एक्सपायर मंथ है यहाँ पर डालना होगा। उसके बाद यहाँ पर एक्सपायर जो ईयर है यहाँ पर एक्सपायर ईयर आपको डालना होगा। डालने के बाद यहाँ पर ATM pin भी आपको डालना होगा। तो हम यहाँ पर इसको फिलअप कर देते हैं। करने के बाद हम यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देंगे। जैसे हम सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग कर लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं यूजर रजिस्ट्रेशन OTP। उसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर पर एक OTP भेजा जाएगा, उस OTP को यहाँ पर डालकर वेरीफाई करना होगा। तो मेरा मोबाइल नंबर पर एक OTP भेजा गया है, उस OTP को यहाँ पर डालकर हम वेरीफाई पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे हैं इंटर ट्रांजैक्शन पासवर्ड। यहाँ पर एक ट्रांजैक्शन पासवर्ड बनाने के लिए कहा जा रहा है। आप किसी को भी पेमेंट करेंगे, पेमेंट करने के लिए आपके पास एक ट्रांजैक्शन पासवर्ड होना चाहिए। तो यहाँ पर आप ट्रांजैक्शन पासवर्ड डाल देंगे। डालने के बाद वही पासवर्ड कंफर्म करने के लिए यहाँ पर आपको डाल देना। डालने के बाद सबमिट पर आपको क्लिक कर देना है। तो हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। डालने के बाद सबमिट पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पर देख पा रहे कॉन्ग्रेचुलेशन यहाँ पर लिख के आ गया और यहाँ पर सक्सेसफुल रजिस्ट्रेशन यहाँ पर लिख के आ गया। लॉगिंग टू एम बैंकिंग यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर देख पा रहे लॉगिन करने के लिए यहाँ पर आ गए हैं। लॉगिन करने के लिए आपसे क्या क्या मांगा जा रहा है, तो यहाँ पर देख पा रहे मोबाइल नंबर और यहाँ पर यूजर ID और यहाँ पर कस्टमर ID। यहाँ पर तीन ऑप्शन दिया गया। अगर आप मोबाइल नंबर से लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देंगे। अगर आप यूजर ID से यहाँ पर लॉगिन करना चाहते हैं तो यहाँ पर यूजर ID डाल भी सकते हैं और यहाँ पर कस्टमर ID से भी अगर लॉगिन करना चाहते हैं तो कस्टमर ID से भी लॉगिन कर सकते हैं। हम यहाँ पर मोबाइल नंबर से लॉगिन करेंगे तो यहाँ पर मोबाइल नंबर डाल देते हैं। डालने के बाद यहाँ पर लॉगिन पिन जो हम बनाए हैं उस लॉगिन पिन को यहाँ पर डाल देते हैं। डालने के बाद लॉगिन पर हम क्लिक कर देते हैं। आपको लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर वैलिडेशन का ऑप्शन आएगा। आने के बाद इसको वेरीफाई कर लिया जाएगा और यहाँ पर देख पा रहे इसका होम पेज पर आप आ जाएंगे। तो यहाँ पर देख पा रहे हैं my account यहाँ पर लिखा हुआ और यहाँ पर एम पासबुक लिखा हुआ है और यहाँ पर देख पा रहे फंड ट्रांसफर यहाँ पर लिखा हुआ और यहाँ पर बिल पे का ऑप्शन देख पा रहे और यहाँ पर देख पा रहे IMPS यहाँ पर शो कर रहा है और यहाँ पर UPI यहाँ पर शो कर रहा है। तो मोबाइल बैंकिंग में लॉगिन होने के बाद यहाँ पर ढेर सारा काम कर सकते हैं। अगर आपके पास ATM card नहीं है और उसको लॉगिन कर लेते हैं, उसके बाद आप बाद में कैसे ATM card को उसमें एक्टिवेट करेंगे इसके लिए आपको यहाँ पर UPI पर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ATM card number डालकर उसमें वेरीफाई करना होगा। वेरीफाई करने के बाद आपका वहाँ पर वेरीफाई हो जाएगा। होने के बाद किसी को भी पैसा ट्रांसफ़र कर सकते हैं। अगर आपका Bank of India में अकाउंट ओपन किया हुआ नहीं है तो किस तरह से ऑनलाइन के माध्यम से अकाउंट ओपन करेंगे, इसके लिए भी हम वीडियो डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। उस वीडियो को देखकर आप आसानी से Bank of India में आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो वीडियो को अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो मिलते हैं हम अगले वीडियो में।